वीडियो दिखने के लिए सब्सक्राइब करें जनसत्ता.com बेल आइकन दबा कर पाएं लेटिस्ट नोडिफिकेशन और नितीश की जुबान पर ये शब्द आकर ठहर गए जो भी करेगा अब NDA करेगा कल तक तो तैथा कि नितीश सीम बनेंगे पीम नरेंद्र मोदी ने कहा था कि बिहार में मुझे नितीश की जरूरत है तो फिर नितीश ने जो छोड़ा है वो सस्पेंस कैसा है नितीश कुम मेरी तरफ से कोई दबाव है और NDA का ये अंदिरने होता तो जो NDA का अंदिरने होगा वही न मानने होगा उसमें क्या है लेकिन कोई आप हमसे पूछिएगा कि आपका तो मेरा कोई क्लेम नहीं है बिहार में NDA के होँसले बुलन है लेकिन उसी NDA के CM के चहरे रहे नितीश आज दावा ठोकने से पीछे हट गए है सीनियर पत्रकार प्रेम कुमार का कहना है नितीश की सियासत को समझना इतना आसान नहीं है वो वक्त की नजाकत को बहुत बारीकी से भाप लेते हैं नितीश कुमार की सियासत को समझना हमेशा शे मुश्किल रहा है जो नितीश करते हैं वो बता कर नहीं करते नितीश कुमार अगर आची कौन होगा मुख्यमंत्री इस बात पर कुछ बोलना नहीं चाहते हैं तो इसका मतलब यह है यह नहीं है कि उन्होंने मुख्यमंत्री बद पर अपनी दावेदारी छोड़ दिया एक बात साफ है कि नितीश कुमार यह जान चुके हैं कि जो जनादेश है वो उनके खलाप है मुख्यमंत्री के तौर पर उनकी आखरी अपील के बावजोग कि यह उटा आखरी चुनाव है मर्दाताओं ने उनकी पाइटी को 71 से 42 मुख्यमंत्री का नहीं रह जाता है अब सवाल यह कहीं बिहार की बदली सियासत में सी-एम का चिहरा बदलने पर मंथन तो नहीं हो रहा है क्या 74 सीटों पर विजय पता का लहराने वाली बीजेपी नितीश के अर्मानों पर पानी तो नहीं फेर डालेगी और अपना दाव को समझतों नहीं लिया है ये सिर्फ सवाल है जिनका जवाब NDA के ही पास है लेकिन NDA में इस वक्त एक सस्पेंस है हाला कि बीजेपी चुनाओं से पहले साफ कर चुकी है कि मुख्य मंतरी नितीश कुमार होंगे लेकिन चुनाओं के बाद पार्टियों के नंबर बदल गए ह अगर सी एम भी बदल जाए तो आश्चर ये कैसा? या इसके अलावा भी कोई समिकरन निकल के सामने आने वाला है? झालों को